हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संगीता और होम बेकर चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बनाएंगे बेल का शेक। यूँ तो आपने बेल का मुरब्बा, बेल का शरबत खाया और पिया होगा, लेकिन आज जो हम बेल शेक बनाने जा रहे हैं इसे गोल्डन सिरप से बनाएंगे। ये गोल्डन सिरप हमने घर में ही तैयार किया है, बहुत इजी मेथड के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। एक पैन में आप एक कप चीनी लीजिए, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। आंच को आप मीडियम रखिए अपनी गैस की फ्लेम को। यहाँ हमें एक तार की चाशनी बनानी है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा सिरप नहीं बनाना। और इसमें एक कुटी इलायची डाल दीजिए। ये सिरप जब ठंडा हो जाए इसे बॉटल में भर के रखिए। बहुत से ड्रिंक, बहुत से शेक में ये काम आने वाला हमारा सिरप है। अब ये देखिए, एक तार की चाशनी बन चुकी है। तो बस इसी समय हम डालेंगे इसमें साइट्रिक एसिड। ये साइट्रिक एसिड अगर आपके पास नहीं हो तो आप लेमन ड्रॉप्स भी डाल सकते हैं। इससे क्या होता है कि हमारी चाशनी साफ़ भी होती है और चीनी के क्रिस्टल्स जमा नहीं होते हैं, तो सिरप हमारा सही तरह से बना रहता है। अब इसमें हम डाल देंगे फूड कलर। यहाँ हमें इसे बनाते हुए तीन मिनट हो चुके हैं और एक तार की चाशनी बन चुकी है। बस इस समय में ही हम डाल देंगे इसमें सैफरॉन यानी केसर के कुछ धागे और गैस को कर देंगे बंद। पैन को नीचे उतारिए, सिरप को एक बाउल में निकाल के बिल्कुल ठंडा करने रख दीजिए। जब तक सिरप ठंडा होता है शेक की तैयारी करते हैं। तो यहाँ मैंने एक बेल लिया, उसे तोड़ लिया। अब इसके बीच में जो गूदा है, पल्प है, उसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। बेल की तासीर बहुत ठंडी होती है, गर्मियों में इसका सेवन ज़रूर से करना चाहिए। किसी भी रूप में आप करिए, लेकिन इसका सेवन ज़रूर से करिए। अभी देखिए, इसमें हम थोड़ा सा आधा कप दूध डालेंगे, तो जिससे जब हम इसको बेल को अच्छे से मैश करेंगे तो वो हमें दूध डालने से थोड़ा हेल्प मिल जाएगी उसको मैश करने में। और अब इसको हम छान लेंगे, जिससे कि इसके बीज और एक्स्ट्रा पार्ट बिल्कुल अलग हो जाए। यहाँ हम इसको छान के फ्रिज में रखेंगे ठंडा होने के लिए। तो ये देखिए, सारा हमने अपना शेक को छान दिया और इसमें चीनी मिलाएंगे। चीनी हमें थोड़ी मात्रा में मिलानी है क्योंकि इसमें हम गोल्डन सिरप और आइसक्रीम का भी यूज़ करेंगे। अब इसे हम फ्रिज में रख देते हैं और आगे का प्रोसेस करते हैं। यहाँ मैंने काजू, बादाम, पिस्ता भिगो दिए थे, तो उन्हें छील के महीन काट लेंगे। वैसे आप रोस्टेड भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इस मेथड से किया तो मुझे बहुत काफ़ी समझ में आया। और अब हम सर्विसिंग ग्लास लेंगे और इसमें क्रश करी हुई बर्फ़ डालेंगे। क्यूब्स डालने में मज़ा नहीं आएगा, थोड़ा क्रश करके डालेंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। थोड़ा सा गोल्डन सिरप डालिए। जितना भी आप मीठा खाते हैं, पीना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग डाल लीजिए। और ये देखिए फ्रिज से हमने अपने शेक को निकाल लिया। शेक को भी इसके ऊपर भर देंगे ग्लास के अंदर। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत यूनिक रेसिपी, इसको ज़रूर से ट्राई करिए। और इस समय तो गर्मी का सीज़न है तो एक बार इस रेसिपी को तो बनाना बनता ही है। अब इसमें हमने वनीला आइसक्रीम डाल दी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप और कोई फ्लेवर में आइसक्रीम खाना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए हमने इसमें गोल्डन सिरप ऊपर से डाल दिया। तो इस तरह से ये थोड़ा सा देखने में भी अट्रैक्टिव हो गया और पीने में तो हो जाएगा। अब इसमें हम इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए और अट्रैक्टिव बनाने के लिए जो हमने ड्राई फ्रूट्स चॉप करके रखे थे, महीन काटे थे, उन्हें इसके ऊपर डाल देंगे। तो लीजिए हमारा बेल का शेक बनके तैयार हो गया। मिनटों में बनने वाला हमारा शेक। ऐसी आसान रेसिपी सिखाना मेरा आप लोगों को मकसद है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो ज़रूर से ज़रूर फ्रेंड्स रिलेटिव में शेयर करिए। अपना सपोर्ट दीजिए नीचे दिए गए लाल बटन को प्रेस करके और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे जब जब मैं रेसिपी अपलोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे।